hi guys, Priya's kitchen में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं instant gajar ka halwa. बहुत ही tasty रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाती है। तो चलिए यहाँ पास हमने ले लिए है गाजर, जिसे मैंने अच्छी तरीके से छील लिया है और इसके जो इसका छिलका होता है उसे निकाल लिया है। तो इस तरीके से देखिए हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। instant gajar ka halwa बनकर रेडी होता है। ना ही घिसने का इसमें झंझट है और ना ही इसे हमें पीसना पड़ेगा। हम इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में सारे गाजर काट कर रेडी कर लेंगे। कई बार ऐसा होता है कि हमें गाजर घिसने में बहुत टाइम लग जाता है, तो आप इस तरीके से छोटे टुकड़ों में काट कर बनाएं, बहुत ही जल्दी बन जाता है। इसके फ्लेवर में भी कोई चेंजेस नहीं आता, बहुत ही tasty लगती है। तो आज मैं गाजर बहुत ही कम सामान से जो घर में हमारे इजी मिल जाती हैं, मैं उसी तरीके से इसे बना रही हूँ बिना मावा के और बहुत ही कम दूध के साथ, और टेस्ट में कोई भी अंतर नहीं। तो आप ज़रूर एक बार इसे ट्राई करें, ये खाने में बहुत ही tasty लगती है। तो गाइस, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो ये देखिए मैं इस तरीके से इसे छोटे पीसेस में काट कर रेडी कर लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने सारे गाजर को अच्छी तरीके से छोटे पीसेस में काट लिया है और इसे जो आप चाहें तो इसका जो वाइट वाला पार्ट होता है आप इसे निकाल सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पास मैं ले रही हूँ कुकर, क्योंकि आज मैं gajar ka halwa कुकर में बना रही हूँ। आप बहुत जल्दी कुकर में बनकर रेडी होता है, आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई करें। तो यहाँ पास देखिए मैं बहुत कम घी यूज़ कर रही हूँ, मैंने सिर्फ एक चम्मच ही desi ghee डाला है। साथ ही इसमें हम कलौंजी डाल रहे हैं। गाजर के हलवे में कलौंजी का फ्लेवर बहुत अच्छा रहता है। तो यहाँ पास घी हमारा ज़्यादा गर्म हो गया था तो मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है। अब दोबारा से हम गैस को चालू करेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे अपने कटे हुए गाजर, जो हमने गाजर लिया था उसे हम अब इसमें डाल देंगे। इस तरीके से बनाने से और कुकर में बनाने से जो ये गाजर है बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। अगर हम इसे जैसे कढ़ाई में बनाएंगे या किसी बड़े चौड़े बर्तन में बनाएंगे तो उसे थोड़ा सा पकने में टाइम लगता है। तो अगर आप gajar ka halwa इस तरीके से बनाएं तो कुकर में ही बनाएं। इससे दो फ़ायदे होते हैं, इससे हमारी गैस की बचत भी हो जाती है और बहुत ही जल्दी गाजर बनकर रेडी हो जाती है। तो ये देखिए मैंने अच्छी तरीके से इसे इस तरीके से मिक्स कर लिया है। अब इस टाइम पे मैं इसमें डाल रही हूँ करीब करीब से आधे गिलास से भी कम मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ दूध यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर हम इसमें दूध यूज़ करेंगे अभी तो हमारा दूध फट जाएगा, इसलिए मैं थोड़ा सा ही इसमें पानी डाल रही हूँ और चार सीटी आने तक हम इसे पका लेते हैं। तो ये देखिए हमारी चार सीटी करीब आ चुकी है और यहाँ पास हमारे जो गाजर हैं अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इस तरीके से मैं इसे करची से दबाकर इसे मैश कर लेंगे। अगर आपके पास मैसर है तो आप उससे भी अच्छे तरीके से इसे दबाकर पूरे मैश कर सकते हैं।
तो यहाँ पास मैं इसे करची से ही दबा रही हूँ, बहुत जल्दी ये मैश हो जाता है। तो ये देखिए हमारा गाजर अच्छी तरीके से मैश हो जाता है। कोई बिल्कुल भी नहीं कहेगा कि आपने बिना ग्रेट किए हुए gajar ka halwa बनाया है। टेस्ट में कोई भी अंतर नहीं होता है और बहुत अच्छा इसमें फ्लेवर आता है। तो इस टाइम पे मैंने डाला है इसमें 1 कप दूध। आप चाहें तो इसमें दूध की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, लेकिन मैंने कहा जैसे बहुत ही कम सामान में मैं बना रही हूँ तो यहाँ मैंने 1 कप के करीब दूध ही डाला है। और दूध डालने के बाद आप इसे बिल्कुल ना कवर करें, क्योंकि अगर इसे आप कवर कर देंगे तो जो हमारा दूध होता है तो फट जाता है। तो बस हम इसे इसी तरीके से चलाते हुए दूध के, दूध और गाजर को मिक्स करके जब तक दूध गाजर में ऑब्जॉर्व नहीं हो जाता तब तक हम इसे इस तरीके से पका लेंगे। तो ये देखिए मैं बीच-बीच में इसे इस तरीके से मैश भी करते जा रही हूँ। अगर कोई बड़े पीसेस होंगे तो वो मैश हो जाएंगे। Gajar ka halwa बहुत तरीके से बनता है, आप मावा भी डाल सकते हैं। अगर मावा नहीं है आपके पास तो आप इसमें मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नॉर्मल जो घर में हमारे इजी सामान मिल जाता है तो मैं उसी चीज़ों से ही बना रही हूँ इसे। अब इस टाइम पे हम इसमें डाल देंगे शक्कर। तो मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, आप चाहे तो इसमें मिश्री भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पास मैं डाल रही हूँ शक्कर। तो शक्कर मैं छोटी जो कटोरी होती है नॉर्मल उसकी 1 कटोरी डाल रही हूँ। अगर चम्मच से हम नापेंगे तो 5 बड़े चम्मच के करीब मैं इसमें शक्कर डाल रही हूँ। तो चलिए हम इसमें डाल देते हैं शक्कर अपनी। एक बार ज़रूर आप ये gajar ka halwa बनाकर ट्राई करें, बहुत ही जल्दी बनती है, बहुत ही कम समय में ये बनकर रेडी हो जाती है। अगर कभी आपका मीठा खाने का मन करे और घर में गाजर हो तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। 10 मिनट में आपका gajar ka halwa बनकर रेडी हो जाता है। तो ये देखिए हमने यहाँ पर डाल दिया है शक्कर। शक्कर को मेल्ट होने तक हम इसे और अच्छी तरीके से पकाएंगे, क्योंकि अभी शक्कर इसमें मेल्ट होगा और अपना पानी छोड़ेगा। तो जब तक इसमें अच्छे से शक्कर का पानी सूख नहीं जाता तब तक हम इसे और पका लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर जो शक्कर ने अपना पानी छोड़ा था वो पूरा सूख गया है। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दरदरी elaichi powder. अगर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। elaichi powder डालने के बाद मैं इसमें कुछ ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ। तो आप ड्राई फ्रूट अपने मनपसंद के डाल सकते हैं। मैं यहाँ बस बादाम डाल रही हूँ और यहाँ पर Kali Kismis डाल रही हूँ। आप नॉर्मल किशमिश भी डाल सकते हैं। मैंने इसे ड्राई रोस्ट भी नहीं किया है और ना ही मैंने इसे घी में फ्राई किया है। मैं डायरेक्ट ही इसे काट कर इसमें डाल दी हूँ। आप इसे बिना ड्राई फ्रूट के भी बना सकते हैं। तो ये रहा हमारा gajar ka halwa बनकर रेडी है। कोई भी नहीं कह सकता कि ये बिना ग्रेट किया हुआ बना है, कि बिना मावा और बहुत ही कम दूध के साथ बनकर रेडी हुआ है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलिएगा। कमेंट्स में ज़रूर बताइए आपको ये gajar ka halwa की रेसिपी कैसी लगी और आप अपने घर में ये हलवा कैसे बनाते हैं। अब मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट रेसिपी के साथ। वीडियो को कंप्लीट देखने के लिए thank you.